बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हैं ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो आज हम लोग कौन सा क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं? तो क्वेश्चन नंबर एट जो है वो हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको आ जाना है आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 120 पर। तो देखिएगा क्वेश्चन में क्या दिया है कि journalise the following transactions and prepare the ledger accounts in the books of Sanjeev. यानी कि हमें क्या करना है, तो यहाँ पर दिए गए ट्रांजेक्शन्स के लिए हमें जर्नल एंट्रीज पास करनी है और फिर उसके बाद हमें लेजर अकाउंट भी बनाना है, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, पहले हम जर्नल करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग लेजर करेंगे जर्नल की मदद से, ठीक है। तो चलो फॉर्मेट बना लेते हैं जर्नल एंट्री का। क्वेश्चन नंबर एट का सॉल्यूशन है ये। यहाँ पर लिखते हैं in the books of Sanjeev, in the books of Sanjeev, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, जर्नल एंट्रीज। जर्नल का फॉर्मेट पता है ना आप लोगों को, जर्नल एंट्रीज, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, डेट लिखते हैं यहाँ पर, फिर इधर हम लिखते हैं पर्टिकुलर्स, यहाँ पर आता है आपका लेजर फोलियो एल एफ, और यहाँ पे आता है डेबिट अमाउंट, यहाँ पर क्या आता है स्टूडेंट्स, क्रेडिट अमाउंट, ठीक है। यस, चलो अब एक काम करते हैं, एक एक करके हम लोग ट्रांजैक्शंस देखते जाते हैं और यहाँ पे एंट्रीज करते जाते हैं, है ना। अगर आप लोग मेरे साथ साथ अपनी नोटबुक में लिखेंगे ना तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि आप जानते ही हैं जब भी हम लोग लेजर बनाते हैं तो वो हम किसकी हेल्प से बनाते हैं, जर्नल की मदद से बनाते हैं, ठीक है। तो अगर जर्नल आपके सामने रहेगा ना तो लेजर अकाउंट बनाने में, मतलब जब मैं आपको यहाँ पे बना करके बताऊंगी तो आपको आसानी होगी समझने में, इसीलिए मेरे साथ साथ आप लोग भी अपनी नोटबुक में एंट्रीज करते जाइए, ठीक है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे डेट पहले हम लोग डाल देते हैं 2019 जून, चलो लिख देते हैं 2019, यहाँ पे आ जाएगा जून, है ना। फिर देखो जून में एक तारीख को क्या हुआ कि cash received from Raju rupees ten thousand for commission, यानी कि संजीव को ना दस हजार रुपये क्या हुए, रिसीव हुए। कहाँ से रिसीव हुए, तो राजू से रिसीव हुए, ठीक है। और वो जो दस हज़ार रुपये मिले वो कैसा था, तो वो कमीशन था, ठीक है। तो अभी इसके लिए एंट्री क्या होगी बच्चों, इसे आप लोग समझिएगा। पहले तो मैं आपको वो रूल समझा देती हूँ जो अभी तक मैं आपको बताते हुए आई हूँ। देखो असेट्स एंड एक्सपेंसेस अगर ये बढ़े तो डेबिट करो और अगर ये कम हुए तो क्रेडिट करो, ठीक है। फिर क्या आता है, कैपिटल, रेवेन्यू एंड एक और था ना लाइबिलिटीज। अगर इन तीनों में से कोई बढ़ता है तो क्रेडिट करो और अगर इन तीनों में से कोई कम होता है तो डेबिट करो, ठीक है। तो मुझे एक बात बताइएगा, ये जो कमीशन है मतलब कमीशन अगर आपको रिसीव हो रहा है तो वो आपका प्रॉफिट होगा या फिर एक्सपेंस होगा, तो वो आपका प्रॉफिट होगा, यानी कि रेवेन्यू में आएगा, राइट। तो यहाँ पे जो आपका कमीशन है वो बढ़ रहा है, यानी हमें क्या करना पड़ेगा, कमीशन को डेबिट, डेबिट नहीं क्रेडिट करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि अगर रेवेन्यू बढ़ता है तो क्या करने का, क्रेडिट करने का, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे कमीशन अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, ठीक। और हमारे पास कैश आ रहा है ना, यानी कैश नाम का जो असेट्स है वो हमारे बिजनेस में इंक्रीज हो जाएगा, मतलब हमें कैश अकाउंट को डेबिट करना होगा। तो चलो यहाँ पे हम लोग एंट्री करते हैं एक तारीख डाल करके, क्या लिखेंगे students, cash account debit to commission account, ठीक है। इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया गया है, तो अमाउंट है इसका टेन थाउजेंड, तो यहाँ पर हम लिख देंगे स्टूडेंट्स टेन थाउजेंड यहाँ पर भी और इधर भी, ठीक है, इसके सामने। इसका नरेशन भी आपको लिख करके दिखाना पड़ेगा, है ना। तो चलो नरेशन लिख देते हैं, क्या लिखेंगे कि being commission received in cash, ठीक है, कैश में हमें रिसीव हुआ ना, तो वो हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, अगला देखिएगा बच्चों, अगला ट्रांजैक्शन तीन तारीख को क्या दिया है कि intra state sale to Rakesh rupees three thousand and S G S T two point five percent, C G S T two point five percent applicable. तो अब इसका मतलब क्या है, तो देखो यहाँ पर ना आपको कंफ्यूज करने के लिए इन्होंने ये इंट्रा स्टेट लिख करके दे दिया है, तो इसका ज़्यादा कुछ मीनिंग नहीं है स्टूडेंट्स, ठीक है। इसका मतलब क्या है मैं आपको बता देती हूँ। वैसे अगर ये नहीं देते तो भी कोई बात नहीं होती, ठीक है, दिया तो भी ठीक, नहीं दिया तो भी ठीक। ये इंट्रा स्टेट देखो दो होते हैं, एक तो इंट्रा स्टेट होता है और दूसरा आपका होता है इंटर स्टेट, ठीक है। तो इंटर स्टेट का मतलब क्या होता है, अगर हम लोग दो स्टेट के बीच में कोई भी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं ना, जैसे कि यूपी से महाराष्ट्र में अगर हम लोग गुड्स का ट्रांसफर मतलब, अ, गुड्स का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, यानी सामान खरीद रहे हैं या फिर बेच रहे हैं, तो वो किस में आएगा, ये इंटर स्टेट में आएगा, ठीक है। और इंट्रा स्टेट मतलब क्या होता है कि अगर एक ही स्टेट के अंदर ट्रांजैक्शन हो रहा है, buying and selling of goods and services अगर ऐसा हो रहा है तो वो किस में आएगा, इंट्रा स्टेट में आएगा, ठीक है। इंटर और इंट्रा समझाना आप लोगों को। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है कि हमने क्या किया, हमने ना सामान बेचा और यहाँ पे कौन सा ट्रांजैक्शन हो रहा है, इंट्रा स्टेट, यानी स्टेट के अंदर ही हो रहा है, ठीक है। तो ये है इसका मतलब, ओके। तो इसको देख करके कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। तो देखिए हमने क्या किया, सामान बेचा, किसको बेचा, राकेश को बेचा, ठीक है। और सामान का प्राइस कितना है, तीन हजार, बराबर। तो इसमें देखिएगा सी जी एस टी और एस जी एस टी का रेट भी दिया गया है टू पॉइंट फाइव परसेंट। तो क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पे कैलकुलेशन करना पड़ेगा सी जी एस टी और एस जी एस टी के लिए। तो चलिए फिर कैलकुलेशन कर लेते हैं, मैं इसको थोड़ा मिटा दूं।
देखिए ये ना आपका वर्किंग नोट रहेगा, ठीक है, वर्किंग नोट डाल करके लिख लेना। बोलो जो हमारा सामान है उसका प्राइस कितना है, तीन हज़ार, ठीक है। सी जी एस टी और एस जी एस टी का रेट कितना है स्टूडेंट्स, 2.5%। तो चलो 2.5 हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। तो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव थ्री सा क्या होता है, सेवेंटी फाइव होता है, और ये वाला जीरो यहाँ पर पॉइंट हम लोग एक नंबर के बाद लगा देंगे, है ना। यानी कि सी जी एस टी और एस जी एस टी कितना आ गया, सेवेंटी फाइव रुपीज़। देखो यहाँ पर सी जी एस टी और एस जी एस टी आपका आया है कितना, सेवेंटी फाइव रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये जी एस टी का कैलकुलेशन तो कर लिया, अब ये सोचना है कि एंट्री कैसे आएगी। तो देखिए मैंने आपको क्या बताया था कि जो सेल्स है वो क्या होता है, हमारे लिए इनकम होता है, यानी कि सेल्स अकाउंट को हम लोग यहाँ पे क्रेडिट देने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा ये जो जीएसटी है, सीजीएसटी और एसजीएसटी, ये आपको मिलेगा ना, ठीक है, ये आपके पास आएगा, यानी एक तरीके से जो आपका रेवेन्यू है वो बढ़ेगा, और ये बढ़ता है तो उसको क्या देने का, क्रेडिट, यानी हम लोग सीजीएसटी और एसजीएसटी को भी क्रेडिट देने वाले हैं। फिर यहाँ पे डेबिट किसको दिया जाएगा, तो देखिएगा ये जो सामान है ये हम किसको बेच रहे हैं, राकेश को बेच रहे हैं, ठीक है, और हम क्रेडिट पे बेच रहे हैं। यहाँ पे देखो मतलब इस ट्रांजेक्शन के अंदर ऐसा इन्होंने कुछ बोला नहीं कि कैश में बेचा या फिर क्रेडिट में, है ना, ऐसा कुछ बोला है क्या, नहीं बोला, लेकिन आ, मतलब सामने वाले पर्सन का नाम दिया है, यानी आप अपने से समझ जाइए कि हमने सामान बेचा तो सही, लेकिन कैसे बेचा है, क्रेडिट पे बेचा है, ठीक है। और जब भी क्रेडिट पे ट्रांजैक्शन होता है तो सामने वाले पर्सन का नाम आता है, है ना, तो इसीलिए राकेश के अकाउंट को हम लोग क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे, ठीक है। और राकेश के अकाउंट को डेबिट ही क्यों करना है, तो देखो राकेश हमारे लिए क्या हो जाएगा, डेटर हो जाएगा, डेटर मतलब असेट्स, और असेट्स बढ़ता है तो डेबिट देने का, इसीलिए राकेश के अकाउंट को हम लोग डेबिट दे देंगे, ठीक है। चलो फिर यहाँ पे एंट्री करते हैं तीन तारीख का, हम इधर डालेंगे तीन तारीख और क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, आपको बताया ना, yes, Rakesh account debit to sales account, ठीक है, टू यहाँ पे सी जी एस टी और एस जी एस टी भी लिखेंगे। तो मुझे एक बात बताइए, यहाँ पे आउटपुट आएगा कि इनपुट आएगा, तो इनपुट किसमें आता है, परचेज में आता है, सेल्स में क्या आता है, आउटपुट। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग to output C G S T account to output S G S T account, समझा। अमाउंट हम कैसे लिखेंगे स्टूडेंट्स, तो देखिएगा ये जो सेल्स अकाउंट है ना, इसमें हम कितना अमाउंट लिखेंगे, तो कितना मतलब गुड्स का प्राइस कितना है, तीन हज़ार है ना, तो इसके सामने हम लिख देंगे तीन हज़ार, ठीक है। जिसपे सी जी एस टी और एस जी एस टी हम कितना मतलब कितना ले रहे हैं, तो सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव, ठीक है। अब इन आ, मतलब इन तीनों को जोड़ करके इधर लिखना, तो कितना आएगा, पाँच पाँच दस का जीरो, एक आ गया, सात सात, यस पाँच यहाँ पे आ गया, फिर एक, यानी कि तीन हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। ये कहाँ पर आएगा, ये राकेश के सामने आ जाएगा, यानी कि राकेश जो है ना वो इतने से हमारा क्या है, डेटर है, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पे इसका नरेशन लिख देते हैं, क्या लिखेंगे कि being sold goods Sold goods on credit, ठीक है, हमने क्रेडिट पे गुड्स को क्या किया है, सोल्ड किया है, यानी कि बेचा है, ठीक है। तो ये वाला ट्रांजैक्शन आपको समझ में आया ना, इसके लिए हमने एंट्री कैसे की। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब आगे आ जाइए स्टूडेंट्स, देखो पाँच तारीख को क्या दिया है कि received full amount from Rakesh, यानी कि राकेश के पास से हमने पूरा पैसा जो है ना वो रिसीव कर लिया, ठीक है। तो राकेश कितने से हमारा डेटर था स्टूडेंट्स, देखो थ्री थाउजेंड वन फिफ्टी से, है ना। तो क्या हुआ, ये तीन तारीख को हमने उसको सामान बेचा और देखो राकेश कितना अच्छा है, इसने ना दो दिन बाद यानी कि पाँच तारीख को ही हमारा पूरा पेमेंट कर दिया, ठीक है। तो जब भी पेमेंट करेंगे तो बताइए एंट्री क्या होगी, हमारे पास कैश आएगा, यानी कैश अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा, और ये जो राकेश नाम का हमारा असेट था वो अब कम हो जाएगा ना, क्योंकि इसने पैसा दे दिया, ठीक है। तो हमारा जो डेटर नाम का असेट है वो कम हो जाएगा, और असेट कम होने का मतलब उसको क्रेडिट करने का, इसीलिए राकेश के अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डालिएगा पाँच तारीख, और हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, बताया था ना आपको, cash account debit to Rakesh account. Amount कितना लिखोगे, थ्री थाउजेंड वन फिफ्टी। तो ये लीजिए मैंने लिख दिया three thousand one hundred and fifty, और यहाँ पर भी लिखेंगे हम three thousand one hundred and fifty, ठीक है। इसका नरेशन क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि being cash received from Rakesh, ठीक, यस। तो ये भी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। अब चलिए आगे बढ़ चलते हैं। अगला यहाँ पर देखो स्टूडेंट्स ट्रांजैक्शन क्या दिया है आठ तारीख का। इसमें लिखा हुआ है कि intra state purchase from Mangesh rupees two thousand and S G S T and C G S T का रेट कितना दिया है टू पॉइंट फाइव परसेंट। देखो अभी फिर से आपको कंफ्यूज करने के लिए इन्होंने यहाँ पे लिखा है इंट्रा स्टेट, तो इंट्रा स्टेट देख करके आप इधर उधर का मत सोचिएगा, सिंपल सा है, सुनिए ध्यान से। इंट्रा स्टेट मतलब क्या है, स्टेट के अंदर ही, ठीक है। तो हमने क्या किया, गुड्स परचेस किया, किसके पास से परचेस किया, तो मंगेश के पास से परचेस किया, कितने का, दो हज़ार का, जिसपे सी जी एस टी और एस जी एस टी हमें कितना देना पड़ेगा, तो टू पॉइंट फाइव परसेंट का, अ, सी जी एस टी और एस जी एस टी हमको देना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए पहले तो हम लोग यहाँ पे जी एस टी का कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो वर्किंग नोट में आप लोग, अ, मतलब कीजिएगा, ठीक है। क्या लिखेंगे, कितना है अमाउंट, दो हज़ार है ना, ये वर्किंग नोट नंबर टू है। इसके ऊपर टू पॉइंट फाइव परसेंट आप कैलकुलेट कर लो, तो डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो कैंसिल, और ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, एक ज़ीरो यहाँ पे, यानी कि पचास रुपये, ठीक है। देखो सी जी एस टी और एस जी एस टी कितना आ गया, पचास रुपये, राइट। चलो अब इसकी एंट्री करते हैं। तो ये तो सिंपल है, कितना तारीख का है, आठ तारीख का। क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स बताइए, हम लोग क्या कर रहे हैं, गुड्स परचेस कर रहे हैं ना, तो जब गुड्स को परचेस किया जाता है तो वो हमारे लिए एक्सपेंस होता है, एक्सपेंस बढ़ा तो डेबिट देने का, यानी कि परचेस अकाउंट को हम लोग दे देंगे यहाँ पर डेबिट। क्या लिखेंगे, परचेस अकाउंट डेबिट।
ठीक। और फिर ये जो हम लोग यहाँ पे सी जी एस टी और एस जी एस टी दे रहे हैं, ये भी हमारे लिए एक्सपेंस ही होगा ना, क्योंकि अभी सी जी एस टी और एस जी एस टी हमारे पास से जा रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा था, हमारे पास आ रहा था, ठीक है, तो हमने क्रेडिट दिया था, लेकिन हमारे पास से जा रहा है ना, तो इसके लिए हम लोग इसको डेबिट देंगे। यानी हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे इनपुट लिखेंगे कि आउटपुट लिखेंगे, तो यहाँ पर आएगा इनपुट, ठीक है, input C G S T account debit, फिर input S G S T account debit, ठीक। बताइए अमाउंट कितना आएगा, तो यहाँ पे परचेज के सामने हम क्या लिखेंगे, तो देखो गुड्स का प्राइस कितना है, 2000 है ना, तो इसके सामने लिखेंगे हम 2000, ठीक है। और सी जी एस टी और एस जी एस टी हमें कितना देना पड़ेगा, पचास रुपये, तो पचास रुपये आपका सी जी एस टी हो जाएगा और पचास रुपये आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, एस जी एस टी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हम क्रेडिट किसको करेंगे, तो देखिएगा ये जो सामान हम खरीद रहे हैं ये हम क्रेडिट पे खरीद रहे हैं, किसके पास से, मंगेश के पास से, यानी मंगेश हमारे लिए क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, क्रेडिटर हो जाएगा। क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी, लाइबिलिटी बढ़े तो उसको क्रेडिट कर दो, मतलब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टू मंगेश अकाउंट, मंगेश के अकाउंट को हमें करना होगा क्रेडिट, ठीक है। तो लिख देते हैं इधर, देखिएगा मंगेश अकाउंट, अमाउंट कितना आएगा, तो इसको जोड़ करके लिखिएगा दो हज़ार पचास पचास यानी कि इक्कीस सौ यहाँ पे हो जाएगा, टू थाउजेंड वन हंड्रेड। चलो इसका नरेशन लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे कि being goods purchased on credit, ठीक है, क्रेडिट पे हमने क्या किया, गुड्स को परचेज किया, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देखिएगा ग्यारह तारीख का, इसमें क्या लिखा है कि paid the necessary amount to Mangesh, यानी कि मंगेश को हमने क्या किया, जितना भी अमाउंट पे करना था वो हमने पे कर दिया, ठीक है। तो देखो हमने गुड्स खरीदा था, कब खरीदा, आठ तारीख को, और हम भी बड़े ईमानदार हैं, हमने कितने दिन बाद, तीन दिन बाद ही हमारा पेमेंट कर दिया, ठीक है। कितने तारीख को, ग्यारह तारीख को, है ना। तो जब हम पेमेंट करेंगे तो हमारे पास से कैश जाएगा, यानी कैश अकाउंट को हमें करना होगा, क्या करना होगा, तो क्रेडिट करना होगा, ठीक है। और ये जो मंगेश का अकाउंट है इसे हमें डेबिट करना होगा, है ना, क्योंकि मंगेश क्या है हमारा क्रेडिटर, मतलब लाइबिलिटी है, है ना। तो अगर हम उसका पेमेंट कर देंगे तो हमारी लाइबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी, और लाइबिलिटी कम होती है तो उसको क्या करना होता है, डेबिट देना होता है, ठीक है। इसके लिए हम लोग यहाँ पे मंगेश के अकाउंट को डेबिट दे देंगे, क्या लिखेंगे, मंगेश अकाउंट डेबिट, To Mangesh account debit to cash account. चलो बताओ इसका अमाउंट कितना आएगा स्टूडेंट्स। तो कितना पैसा हमें इसको देना था, 2100 देना था ना, तो ये पूरा के पूरा हमने पेमेंट कर दिया, सब मिला जुला करके दे दिया है ना। अब हम फ्री हो गए। चलो अब इसका नरेशन लिख देते हैं, क्या लिखेंगे, being, being paid cash to Mangesh, है ना, मंगेश को हमने पेमेंट कर दिया, बस खत्म, ये भी हो गया, ठीक है। आ जाइए आगे, अगला ट्रांजैक्शन देखो बच्चों क्या दिया, 18 तारीख को हमने रेंट पे किया, कितना, 2500 रुपये। तो इसकी एंट्री तो एकदम सिंपल है, कितना तारीख है, 18 तारीख है ना, यहाँ पे डालिए 18 तारीख और लिखिए, क्या लिखेंगे, रेंट क्या होता है, एक्सपेंस होता है, यानी रेंट अकाउंट को हमें देना होगा डेबिट। तो क्या लिखेंगे, रेंट अकाउंट डेबिट टू क्या, कैश अकाउंट। कैश आपके पास से जा रहा है ना, इसके लिए कैश अकाउंट को क्रेडिट दे दो। बोलो यहाँ पे अमाउंट कितना है, 2500, तो हम लिख देंगे इधर 2500 और इधर भी लिख देंगे 2500, ठीक है। इसका नरेशन क्या आएगा, तो देखो नरेशन ये आएगा, being paid rent in cash, या फिर ऐसे लिख दो रेंट पेड इन कैश, ठीक। आगे चलिए अगला ट्रांजैक्शन देखो बच्चों, 24 तारीख को क्या लिखा हुआ है कि paid mobile bill rupees one thousand out of which rupees seven hundred for office use and for three hundred for personal use. यानी कि हमने क्या किया, हमने मतलब बिजनेस ने, ठीक है, एक हज़ार रुपये मोबाइल बिल पे किया, ठीक है। मोबाइल बिल कितना पे किया, एक हज़ार रुपये, जिसमें से 700 किसके लिए था, तो ऑफिस वाला था और 300 पर्सनल का था, ठीक है। तो उसकी भी एंट्री हमें यहाँ पे करके दिखानी पड़ेगी। तो चलो आपको बताती हूँ कैसे होगा। देखो कितना तारीख है, 27 तारीख है ना, यस नहीं 24 है। देखो अगर हम लोग मोबाइल बिल पे करेंगे है ना, तो वो हमारे लिए खर्चा होगा, राइट। तो इसीलिए मोबाइल बिल अकाउंट को हम लोग क्या करेंगे, डेबिट देंगे, ठीक। तो चलो पहले तो इसको डेबिट दे देते हैं, मोबाइल बिल अकाउंट डेबिट, इसको हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे और इसके सामने कितना अमाउंट लिखेंगे, तो 700 लिखेंगे, ठीक है। कैसे आया मैं आपको समझाती हूँ, रुको पहले लिख लेने दो। फिर यहाँ पे जो ड्राइंग्स अकाउंट है ना, इसे भी हम लोग डेबिट देंगे, ड्राइंग्स अकाउंट, ठीक है, इसे भी हमें क्या करना है, डेबिट, और इसके सामने हम क्या लिखेंगे, 300। फिर उसके बाद क्रेडिट किसको दिया जाएगा, तो जो कैश अकाउंट है ना, इसे हम क्रेडिट दे देंगे और इसके सामने क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, वन थाउजेंड रुपीज़ हम लोग लिख देंगे, ठीक है। अब ये कैसे आया समझिएगा। देखिए इन्होंने क्या बोला था कि हमारे बिजनेस में से कितना कैश बाहर जा रहा है, 1000 कैश बाहर जा रहा है, यानी 1000 से कैश नाम का जो असेट्स है वो कम हो जाएगा, इसके लिए कैश अकाउंट को हमने यहाँ पे क्रेडिट दे दिया, कितने से, 1000 से, ठीक है। अब ये जो 1000 है ना, इसमें से सात सौ रुपये का यूज़ हमने किसके लिए किया, तो ऑफिस के लिए किया है ना। तो जो ऑफिस का पेमेंट करने के लिए हमने किया उसको हमने इस नाम से रिकॉर्ड किया, मोबाइल बिल अकाउंट नाम से, ठीक है। और इसके सामने देखो मैंने क्या लिखा, 700।
समझ रहे हो कि नहीं? और इसको डेबिट क्यों किया? क्योंकि ये भी हमारा क्या होगा, एक्सपेंस ही होगा। और देखो जो हम पर्सनल यूज के लिए पैसा निकालते हैं बिजनेस में से, उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो ड्राइंग के नाम से जानते हैं ना। और ड्राइंग भी हमारे लिए एक तरीके से क्या हो जाएगा, एक्सपेंस, यानी कि खर्चा ही होगा बिजनेस के लिए, ठीक है। इसीलिए ड्राइंग अकाउंट को भी हमने क्या दिया है, डेबिट, और इसके सामने क्या लिखा है, थ्री हंड्रेड। ओके, समझा? चलो अब इसका नरेशन लिख देते हैं। क्या लिखेंगे? Being, being mobile bill paid in cash, ठीक है। पूरा लिखना है तो आगे भी आप लिख सकते हो कि आउट ऑफ विच, यानी जिसमें से, चलो लिख देते हैं, out of which seven hundred for office use and three hundred for personal use. समझे? तो इस तरीके से करना था। अब हम एक काम करते हैं, इसका टोटल भी चलो कर ही देते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पर इसका टोटल कितना आया, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, जो हमने दोनों ही कॉलम्स में लिख दिया है, ठीक। तो जर्नल एंट्री तो हमने यहाँ पर कंप्लीट कर ली। अब हमें क्या करना होगा, तो लेजर अकाउंट बनाना होगा, राइट। तो लेजर अकाउंट हम लोग किसकी हेल्प से बनाएंगे, तो जर्नल की ही हेल्प से बनाएंगे। अगर आप लोगों ने अपनी नोटबुक में इसको नहीं लिखा है तो अभी के अभी लिख लीजिए, क्योंकि लेजर करते टाइम पे इसकी ज़रूरत हमको ज़रूर पड़ेगी, ठीक है। तो देखो हमें लेजर अकाउंट कौन कौन से बनाने पड़ेंगे, ये बात आपको कहाँ से पता चलेगी, तो यहाँ से देखो ध्यान से, इसके अंदर जितने भी अकाउंट्स हैं ना उतने आपको लेजर अकाउंट बनाने पड़ेंगे। जैसे यहाँ पे कैश है तो आपको पहला तो कैश अकाउंट बनाना रहेगा, दूसरा कमीशन अकाउंट बनाना रहेगा, तीसरा देखो राकेश का अकाउंट भी आपको बनाना रहेगा, फिर sales account, output C G S T account, फिर आउटपुट S G S T account, ये भी आपको बनाना रहेगा, ठीक है। फिर क्या है कैश अकाउंट, तो कैश अकाउंट तो हमने ऑलरेडी बना दिया है, तो, तो दोबारा से बनाने की जरूरत नहीं है। फिर राकेश अकाउंट, राकेश का अकाउंट एक बार बनाया ना बस हो गया। फिर उसके बाद एक अकाउंट आपको परचेज अकाउंट बनाना पड़ेगा, फिर इनपुट सी जी एस टी के लिए एक अकाउंट बनाएंगे और इनपुट एस जी एस टी के लिए बनाएंगे, फिर ये मंगेश के लिए भी हम लोग एक अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। फिर रेंट अकाउंट बनाएंगे और क्या बनाएंगे, ये जो मोबाइल बिल है ना ये भी हम एक मतलब एक अकाउंट बना देंगे और ड्राइंग्स अकाउंट भी बनाएंगे, ठीक है। यानी इतने सारे अकाउंट्स हमको बनाने पड़ेंगे और तब जाके हम लोग जर्नल की हेल्प से, अ, पोस्टिंग करेंगे लेजर में, ठीक है। तो आप एक काम करो, पहले इसको लिख लो अगर नहीं लिखा है तो, और फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि लेजर में कैसे पोस्टिंग करनी है। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, तो लेजर अकाउंट में पोस्टिंग करेंगे, ठीक है। तो ये हम लोग कैसे करेंगे, जर्नल की हेल्प से करेंगे। जर्नल एंट्रीज आप लोगों के सामने है ना, तो देखो मैंने ये सारे लेजर अकाउंट्स बनाए हैं। मुझे कैसे पता चला कि इतने सारे लेजर अकाउंट्स बनेंगे, तो देखो जर्नल एंट्री में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे कई सारे अकाउंट्स हैं, तो जितने भी अकाउंट्स रहेंगे ना उतने आपको यहाँ पे लेजर अकाउंट बनाने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि कैश अकाउंट था तो हमने ये कैश अकाउंट बनाया, फिर क्या था कमीशन, उसके बाद राकेश का account, sales account, output C G S T और आउटपुट एसजीएसटी अकाउंट, ठीक है। वैसे ही परचेज भी उसके अंदर था कि नहीं, लिखा है ना आप लोगों ने, परचेज भी था। तो हमने एक परचेज अकाउंट बनाया, फिर मंगेश का अकाउंट, रेंट अकाउंट, फिर मोबाइल बिल अकाउंट, उसके बाद क्या है ड्राइंग, और फिर यहाँ पे है इनपुट सीजीएसटी अकाउंट और इनपुट एसजीएसटी अकाउंट, ठीक है। तो आपको इतने सारे लेजर अकाउंट बनाने हैं, तो आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं पोस्टिंग करना। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, आप लोग जर्नल एंट्रीज को देखते जाइए, एकदम सिंपल है, बस आप उधर देखते जाओ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहला जर्नल एंट्री क्या दिया है, आ, मतलब जून एक का क्या था कि cash account debit to commission account, ऐसे ही था ना। तो यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, कौन कौन से, पहला तो आया है कैश अकाउंट। तो आपको क्या करना है, कैश अकाउंट में जाना है, कहाँ पर, डेबिट में कि क्रेडिट में। तो देखो वहां पर जो आपका कैश अकाउंट है वो डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, देखिए तो वो हुआ है डेबिट, यानी आपको डेबिट साइड में जाना है और क्या लिखना है, पहले तो आप लोग डेट डाल लीजिएगा 2019, है ना, कौन सा महीना है, तो जून का महीना है ना, यस। यहाँ पे लिखते हैं जे यू एन ई, एक जून, है ना। तो देखिएगा कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो कमीशन अकाउंट हुआ है क्रेडिट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू कमीशन अकाउंट, ठीक है। अमाउंट देख लीजिए कितना दिया गया है, तो अमाउंट है यहाँ पर दस हजार, तो हम इधर लिख देंगे दस हजार, ठीक है ना, यस। तो हमने यहाँ पे ये काम तो कर लिया। उसके बाद उसी में दूसरा अकाउंट कौन सा है, उसी एंट्री में देखिएगा कमीशन अकाउंट है ना। आपको क्या करना है, कमीशन अकाउंट में आ जाना है, ये रहा कमीशन अकाउंट, ठीक है। देखो ये इसका डेबिट साइड है, ये इसका क्रेडिट साइड है, और आप लोग ना अच्छे से फॉर्मेट बनाइएगा। जैसे मैंने यहाँ पे डेट पर्टिकुलर्स वगैरह नहीं लिखा है क्योंकि मेरे पास स्पेस नहीं था, लेकिन आपकी नोटबुक में तो प्रॉपरली स्पेस रहेगा, तो वहाँ पर आप लोग अच्छे से फॉर्मेट बनाइएगा इसके जैसे, ठीक है। तो देखो कमीशन अकाउंट के आप डेबिट में जाओगे या फिर क्रेडिट में जाओगे, तो देखो वहाँ पर जो कमीशन अकाउंट है वो डेबिट है कि क्रेडिट है, क्रेडिट है ना, तो आपको क्रेडिट साइड में आना है। और पहले तो यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा 2019 जून एक, जे यू एन ई, ठीक है। मेरे साथ साथ करते जाओ, इससे क्या होगा ना, मैं जो बोलते जाऊंगी आप लोग लिखते जाएंगे, नहीं तो बाद में नहीं समझा तो, ठीक है, इसीलिए लिखते जाइए। तो देखिए आपको करना क्या है, ये जो कमीशन अकाउंट है ना, इसके साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, देखो तो कैश अकाउंट हुआ है डेबिट, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है बाय कैश अकाउंट। चलो लिख लो, बोलो कितना आएगा, दस हजार, ठीक है। तो जो पहला जर्नल एंट्री था ना, उसकी पोस्टिंग हमने कर दी है लेजर में, आप लोग देख सकते हो। चलो आगे बढ़ जाते हैं, दो तारीख का नहीं तीन तारीख का देख लीजिएगा। यहाँ पे कौन कौन से अकाउंट्स आए हैं, एक तो राकेश, दूसरा सेल्स, तीसरा आउटपुट सीजीएसटी और चौथा क्या है आउटपुट एसजीएसटी। तो सब में हमें क्या करना पड़ेगा, पोस्टिंग करनी पड़ेगी। तो पहले हम लोग राकेश के अकाउंट में कर देते हैं, है ना। तो देखो राकेश का अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है स्टूडेंट्स, डेबिट हुआ है ना, तो आपको राकेश के अकाउंट में आना है। कौन सा साइड जाओगे, डेबिट साइड में, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाइए डेबिट साइड में और डेट डाल दीजिएगा 2019, ठीक है। और यहाँ पे हम लिख देंगे जून, कितना तारीख है, तीन तारीख। अब आपको क्या करना है, तो सुनिएगा एकदम ध्यान से।
ये जो राकेश अकाउंट है ना, इसके साथ कौन मतलब कौन से ऐसे अकाउंट है जो हुए हैं क्रेडिट। तो कौन कौन से अकाउंट्स यहाँ पे क्रेडिट हुए हैं? तो तीन अकाउंट्स है, पहला है सेल्स अकाउंट, दूसरा आउटपुट सीजीएसटी, तीसरा है आउटपुट एसजीएसटी। तो तीनों ही आपको यहाँ पर लिखने पड़ेंगे, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम लोग सेल्स अकाउंट लिख देते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू सेल्स अकाउंट। इसका अमाउंट हम देख लेते हैं, तो अमाउंट है आपका कितना, तीन हज़ार। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पे तीन हज़ार लिख दिया, ठीक। फिर इसी तारीख को क्या हुआ, आ, हमने सी जी एस टी भी, मतलब सी जी एस टी भी हमें रिसीव हुआ ना, तो क्या लिखेंगे, टू आउटपुट सी जी एस टी। देखो क्या है, आउटपुट सी जी एस टी अकाउंट। मैं थोड़ा छोटा छोटा लिख रही हूँ, आप लोग देख लीजिएगा, मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या आएगा, to output S G S T account. बोलो अमाउंट कितना आएगा, सेवेंटी फाइव। तो ये लीजिए मैंने सेवेंटी फाइव लिख दिया है ना। ये सभी तीन तारीख के ही थे, तो यहाँ पे तीन तीन डाल दीजिएगा, ठीक है। बात समझ में आएगी नहीं? चलिए आगे चलते हैं। अगला यहाँ पर क्या है स्टूडेंट्स, तो ये तो हमने कर दिया ना। फिर इसके अंदर दूसरा अकाउंट कौन सा है, सेल्स अकाउंट। तो अब आपको क्या करना है, तो सेल्स अकाउंट में जाना है। बताइए हमने सेल्स अकाउंट कहाँ पर बनाया है, तो यहाँ पर बनाया, ठीक है। सेल्स अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, तो क्रेडिट हुआ है। तो आपको क्या करना है, सेल्स अकाउंट के ना क्रेडिट साइड में जाना है। तो देखो सेल्स अकाउंट का ये रहा क्रेडिट साइड, यहाँ पे आकर के आप लोग पहले तो डेट डाल दीजिएगा, क्या डालेंगे, दो हज़ार उन्नीस और जून, कितना जून, तीन जून, है ना। अब आपको क्या करना है, देखना है यहाँ पे कि सेल्स अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट। तो बताइए कौन सा ऐसा अकाउंट है जो डेबिट हुआ है, तो राकेश का अकाउंट डेबिट हुआ है ना। देखते जाओ अपनी नोटबुक में, जहाँ पे भी आपने जनरल एंट्री लिख करके रखा रखा है उसमें आप देखते जाइए, ठीक है। तो देखिएगा राकेश का अकाउंट हुआ है डेबिट ना, तो आपको यहाँ पर क्या लिखना होगा, बाई राकेश अकाउंट, ठीक। अमाउंट देखिए कितना आएगा स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे आपका अमाउंट आ जाएगा तीन हज़ार एक सौ पचास। तो हम इधर लिख देते हैं three thousand one hundred and fifty, ठीक। फिर उसके आगे देखिएगा तीसरा यहाँ पे कौन सा अकाउंट है, आउटपुट सीजीएसटी का है, तो आउटपुट सीजीएसटी ये रहा, राइट। अब इसके डेबिट में जाओगे कि क्रेडिट में, तो आउटपुट सीजीएसटी क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है ना, तो आपको क्रेडिट साइड में जाना है और यहाँ पे आकर के डेट डाल दीजिएगा 2019 और हम क्या लिखेंगे, जून तीन, ठीक है। फिर यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, तो आपको ये देखना है कि ये जो आउटपुट सीजीएसटी है ना, इसके साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट। ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ, क्रेडिट नहीं, ये तो खुद ही क्रेडिट है, ठीक है। आपको डेबिट वाला देखना है, तो राकेश का अकाउंट डेबिट हुआ है ना, तो यहाँ पर आप लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे बाय राकेश अकाउंट।
अमाउंट कितना आएगा देख लीजिएगा, तो आपको बताती हूँ। देखो स्टूडेंट्स ध्यान से सुनो, यहाँ पे अमाउंट कितना आएगा, तो जो आउटपुट सीजीएसटी है ना वही वाला अमाउंट हम लिखेंगे। जैसे यहाँ पर हमने कौन सा अमाउंट लिखा था, सेल्स वाला अमाउंट लिखा था ना, वैसे ही आपको एक मिनट रुकिए, यहाँ पर कौन सा अमाउंट, ये देखो मैंने अमाउंट गलत लिख दिया, यहाँ पे तीन हज़ार आएगा क्योंकि सेल्स के सामने देखो सेल्स अकाउंट के सामने कितना है, तीन हज़ार है ना, तो यहाँ पे तीन हज़ार आएगा, ठीक है, अपने मन से अमाउंट नहीं लिखने का। वैसे ही यहाँ पर कौन सा अमाउंट आएगा, तो देखो आउटपुट सीजीएसटी के सामने कितना अमाउंट है, देखो वहाँ पे लिखा हुआ है सेवेंटी फाइव, इसीलिए हम लोग इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, सेवेंटी फाइव लिखेंगे, ठीक है। फिर उसके आगे देखो अगला अकाउंट कौन सा है, आउटपुट एसजीएसटी का, तो आउटपुट एसजीएसटी अकाउंट ये है, इसके क्रेडिट साइड में आप लोग आ जाइए, इधर डालिएगा डेट और फिर यहाँ पे लिखेंगे हम लोग जून तीन, ठीक, क्या लिखेंगे, बाय राकेश अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, तो आउटपुट एसजीएसटी कितना है, सेवेंटी फाइव है ना, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे स्टूडेंट, सेवेंटी फाइव लिख देंगे, ठीक है, समझ गए। चलो तो यहाँ पर हमने ये तीन तारीख का जो जर्नल एंट्री था उसकी भी पोस्टिंग कर दी है, एकदम अच्छे से आप लोग देख सकते हैं। फिर उसके आगे बढ़ जाइए स्टूडेंट्स, पाँच तारीख का देखो क्या लिखा था हमने, cash account debit to Rakesh account. यहाँ पे दो अकाउंट आए हैं, पहला तो कैश अकाउंट, ठीक है, तो आपको कैश अकाउंट में जाना है। देखो कैश अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है। यहाँ पे डालिएगा पाँच तारीख और फिर इधर आप क्या लिखेंगे, तो देखो कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो राकेश का अकाउंट हुआ है क्रेडिट, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू राकेश अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा तो देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है कितना, तीन हज़ार एक सौ पचास, तो हम इधर लिख देंगे स्टूडेंट्स तीन हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, राकेश का अकाउंट है ना, तो राकेश के अकाउंट में आ जाइए डेबिट की क्रेडिट, तो देखो यहाँ पे राकेश का अकाउंट हुआ है क्रेडिट, तो आपको क्रेडिट साइड में आना है, यहाँ पे आकर के डेट डाल दीजिए दो हज़ार उन्नीस जून, कितना जून है, पाँच जून था ना, जी हाँ। क्या लिखेंगे हम, तो देखो राकेश के अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है, कैश अकाउंट, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, बाय कैश अकाउंट, और अमाउंट कितना आएगा, तीन हज़ार एक सौ, कितना था, तीन हज़ार एक सौ पचास, ठीक। फिर उसके बाद अगला ट्रांजैक्शन देख लीजिएगा, ट्रांजैक्शन नहीं, अगली जनरल एंट्री आठ तारीख वाली, उसमें कौन कौन से अकाउंट्स है, परचेज है, इनपुट सीजीएसटी, इनपुट एसजीएसटी, फिर मंगेश अकाउंट। तो एक एक करके हम लोग देखेंगे। पहले हम लोग परचेज अकाउंट की बात कर लेते हैं। तो देखिएगा जो हमारा परचेज अकाउंट है वो डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको क्या करना है, परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में जाना है। देखो हम आगे डेबिट साइड में, यहाँ पे डालिएगा पहले तो डेट दो हज़ार उन्नीस और जून, कितना जून, आठ जून, यहाँ पे लिख देते हैं आठ जून, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ध्यान से सुनो, आपको ये देखना है कि परचेज अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, ठीक है। तो देखो कौन सा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, मंगेश का अकाउंट क्रेडिट हुआ है ना, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू मंगेश अकाउंट।
अमाउंट हम कितना लिखेंगे? तो देखिएगा जो परचेज के सामने अमाउंट है ना उसे आप लोग को लिखना है, ठीक है। तो परचेज के सामने देखो कितना अमाउंट है, दो हज़ार, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, दो हज़ार लिख देंगे, ठीक है, समझ गए ना। उसके बाद यहाँ पे कौन सा अकाउंट है, तो इनपुट सीजीएसटी का अकाउंट है, ये रहा इनपुट सीजीएसटी। डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में आना है और यहाँ पे आकर के पहले तो आप लोग डेट डालिएगा दो हज़ार उन्नीस जून, कितना जून, आठ जून, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये देखना है कि इस इनपुट सीजीएसटी के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट। तो मंगेश का अकाउंट क्रेडिट हुआ है ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू मंगेश अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा, तो देखिएगा जो इनपुट सीजीएसटी है ना उसका जो अमाउंट है वही आपको लिखना है। तो बताइए इनपुट सीजीएसटी का अमाउंट कितना है, पचास रुपये, तो हम इधर लिख देंगे स्टूडेंट्स पचास रुपये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगला अकाउंट कौन सा है, तो इनपुट एसजीएसटी का है। तो इनपुट एसजीएसटी अकाउंट ये रहा, डेबिट हुआ है कि क्रेडिट, डेबिट ना, तो डेबिट साइड में हम आएंगे, इधर डालेंगे डेट और फिर जून आठ, ठीक है। क्या लिखेंगे, कौन सा ऐसा अकाउंट है जो इसके साथ हुआ है क्रेडिट, मंगेश का अकाउंट, तो हम इधर क्या लिखेंगे students, to Mangesh account. Amount कितना आएगा, तो जो इसके सामने है वही आएगा, इसके सामने कितना है पचास रुपया, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे पचास, ठीक है, समझ गए ना। फिर उसके बाद यहाँ पे तीसरा अकाउंट कौन सा है, मंगेश का अकाउंट है, वो डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, तीसरा नहीं है एक्चुअल में चौथा अकाउंट है, तो डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, क्रेडिट हुआ है ना, तो आपको क्रेडिट साइड में आना है मंगेश अकाउंट के, और यहाँ पे डालिएगा पहले तो डेट दो हज़ार उन्नीस, ठीक है, जून आठ, ठीक। क्या लिखेंगे हम जून आठ को, तो अब आपको क्या देखना है कि मंगेश अकाउंट के साथ कौन-कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं जो हुए हैं डेबिट। तो कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं, पहला परचेज अकाउंट, दूसरा इनपुट सीजीएसटी और चौथा इनपुट एसजीएसटी, ठीक है। चलो लिखते जाते हैं, पहले हम लोग परचेज का लिख लेते हैं। क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, बाय परचेज अकाउंट, ठीक है। काफ़ी छोटा-छोटा मुझे लिखना पड़ेगा, क्या करें, स्पेस नहीं है ना इसके लिए। परचेज के सामने देखो कितना अमाउंट है, दो हज़ार, तो हम इधर लिख देंगे स्टूडेंट्स दो हज़ार, ठीक है। फिर इसी तारीख को, अ, कितना है, मतलब क्या है, इनपुट सीजीएसटी अकाउंट है, तो हम इधर लिखेंगे बाय इनपुट सीजीएसटी अकाउंट। इसके सामने कितना अमाउंट आएगा, पचास। फिर इतने ही तारीख को, आठ तारीख को ही output CGST account, SGST, output नहीं इनपुट ही आएगा, इनपुट एसजीएसटी अकाउंट।
अमाउंट कितना आएगा? पचास रुपये ठीक है? तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमने ये आठ तारीख का जो जर्नल एंट्री था उसकी भी पोस्टिंग कर दी है। अब आगे बढ़ जाइए, ग्यारह तारीख का देखिएगा, वहाँ पे कौन कौन से अकाउंट्स हैं। पहला तो मंगेश, दूसरा कैश। तो चलिए मंगेश के अकाउंट में आ जाइए, डेबिट की क्रेडिट। तो देखो यहाँ पे मंगेश का अकाउंट हुआ है डेबिट, तो आपको डेबिट साइड में आना है और यहाँ पर आकर के पहले तो डेट डालिएगा 2019, कितना जून है तो जून 11, ठीक है, 11 जून। इसके साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, कैश अकाउंट ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू कैश अकाउंट, ठीक है। और अमाउंट देख लीजिए कितना आएगा, तो अमाउंट आएगा 2100, यहाँ पे हम लिख देते हैं 2100, बराबर। फिर दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, कैश अकाउंट है, तो आपको कैश अकाउंट में आ जाना है, डेबिट की क्रेडिट, तो कैश अकाउंट यहाँ पर हुआ है क्रेडिट, इसके लिए आपको क्रेडिट साइड में आना है। यहाँ पर आकर के डेट डाल दीजिएगा जून 11 का, ठीक है। इसके साथ देखो कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो आ, कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, मंगेश का अकाउंट ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय मंगेश अकाउंट, ठीक है। इसका अमाउंट कितना आएगा, 2100, तो ये लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया स्टूडेंट्स 2100, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगला यहाँ पे ट्रांजैक्शन देख लो, ट्रांजैक्शन नहीं अगले मतलब अगला एंट्री 18 तारीख का, देखो क्या लिखा है यहाँ पे, दो अकाउंट आए हैं, रेंट अकाउंट और कैश अकाउंट। तो चलिए पहले रेंट अकाउंट कर देते हैं। रेंट अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट, तो आपको डेबिट साइड में आना है और फिर यहाँ पे डेट डालना है 2019, कितना जून आएगा स्टूडेंट्स, तो 18 जून, यहाँ पे हम डालेंगे 18 जून, ठीक। इसके साथ कौन सा अकाउंट हुआ है, क्रेडिट, तो कैश अकाउंट, तो हम इधर लिखेंगे टू कैश अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा देखिएगा, इसका अमाउंट आ जाएगा 2500, ठीक। फिर उसके बाद दूसरा अकाउंट यहाँ पे कैश अकाउंट है ना, जो क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, तो आपको क्रेडिट साइड में आना है और यहाँ पर आकर के डेट डालिएगा 18 तारीख का, क्या लिखेंगे, बाय रेंट अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, 2500, ठीक है। फिर उसके बाद आगे बढ़ जाइए, अगला यहाँ पे देख लीजिएगा लास्ट वाला एंट्री 24 तारीख का, वहाँ पे तीन अकाउंट्स आए हैं, मोबाइल बिल, ड्राइंग और कैश अकाउंट, है ना। तो आपको क्या करना है, पहले मोबाइल बिल के मतलब इसमें एंट्री कर लेते हैं। तो देखिए मोबाइल बिल यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको मोबाइल बिल के डेबिट साइड में आना है और यहाँ पर आकर के डेट डाल देना है 2019 जून, कितना जून है, 24, तो यहाँ पर लिखिएगा जून 24, ठीक, और इसके साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो कैश अकाउंट हुआ है क्रेडिट ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे students, to cash account. Amount कितना आएगा, तो देखो मोबाइल बिल के सामने जो अमाउंट है वो आप लोग लिखिएगा। तो मोबाइल बिल के सामने कितना अमाउंट है, सात सौ रुपये, तो यहाँ पर आएगा सेवन हंड्रेड, ठीक है। फिर उसके बाद अगला अकाउंट यहाँ पे क्या है स्टूडेंट्स, ड्राइंग अकाउंट है ना, तो आ जाइए ड्राइंग अकाउंट में डेबिट साइड में, क्योंकि वो डेबिट हुआ है इसके लिए। यहाँ पे डालिए दो हज़ार उन्नीस और जून चौबीस, ठीक। डेबिट करेंगे कि मतलब कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, कैश अकाउंट, तो हम इधर लिखेंगे टू कैश अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, तो देखो ड्राइंग के सामने जो अमाउंट है उसे ही आप लोग लिखिएगा। बताइए कितना है, तीन सौ, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे स्टूडेंट्स थ्री हंड्रेड, राइट। फिर उसके बाद क्या है देखिएगा, कैश अकाउंट है ना, तो आ जाइए कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में, क्योंकि ये यहाँ पर हुआ है क्रेडिट है ना, तो डेट डालेंगे चौबीस तारीख का। फिर हम क्या लिखेंगे, देखो कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है, अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो पहला तो मोबाइल बिल अकाउंट डेबिट हुआ है, तो क्या लिखेंगे, बाय मोबाइल बिल अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा, तो मोबाइल बिल का अमाउंट कितना था स्टूडेंट्स, और सेवन हंड्रेड था ना, तो यहाँ पर हम सेवन हंड्रेड लिख देंगे। फिर उसी दिन को ड्राइंग भी दिया गया है, वो भी डेबिट हुआ है, तो क्या लिखेंगे, बाय ड्राइंग्स अकाउंट। इसका अमाउंट कितना आएगा, ड्राइंग का अमाउंट कितना था, थ्री हंड्रेड, तो यहाँ पर हमने लिख दिया थ्री हंड्रेड, ठीक है। यस, तो सारी जो एंट्रीज थी सभी की हमने यहाँ पे पोस्टिंग कर दी है, आप लोग देख सकते हो, राइट। अब आपको क्या करना है, तो अब आपको एक एक करके सारे अकाउंट्स को क्लोज करते जाना है। तो चलो फिर शुरू करते हैं क्लोज करना। पहले हम इधर का टोटल करते हैं दस हज़ार और ये तो तेरह, तेरह हज़ार एक सौ पचास, और इधर कितना आएगा, इधर तो कम ही आएगा है ना, इधर देखो कितना आ रहा है तेरह हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। और इधर कितना आएगा इक्कीस सौ, पच्चीस सौ, सात सौ, तीन सौ, सात सौ, तीन सौ, एक हज़ार। फिर इसमें रुको डायरेक्ट करते ना, देखो इसका टोटल आ रहा है कितना, पाँच हज़ार छः सौ, ठीक है। डेबिट बैलेंस इतना आया, क्रेडिट वाला बैलेंस कितना आया, इतना आया, ठीक है। चलो माइनस करके देखते हैं कि कितना अमाउंट यहाँ पे हमें कैरी डाउन करना पड़ेगा। तो तेरह हज़ार एक सौ पचास माइनस पाँच हज़ार छः सौ, यानी कि हमें सात हज़ार पाँच सौ पचास रुपये कैरी डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो मैंने आपको क्या सिखाया है कि जो ज़्यादा वाला अमाउंट रहता है उसे हम लोग दोनों साइड में लिख देते हैं, है ना। तो ज़्यादा वाला अमाउंट ये है ना, तो इसे हम क्या करेंगे, दोनों साइड में लिख देंगे तेरह हज़ार एक सौ पचास, और इस साइड भी हम लिख देंगे स्टूडेंट्स तेरह हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। फिर माइनस करने के बाद कितना आया था, देखो मैंने माइनस किया था सात हज़ार पाँच सौ पचास, ठीक है। तो ये जो अमाउंट है ना, इसे हमें क्या करना होगा, यहाँ पे कैरी डाउन करना होगा, क्योंकि इधर ही तो कम पड़ रहा है ना, इधर तो खुद ही ज़्यादा है। तो हम इधर कौन सा डेट डालेंगे, तो देखो जून कितने दिन का होता है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, यानी कि तीस दिन का होता है ना। तो यहाँ पे तीस तारीख डालिएगा, तीस जून, और क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा, सात हज़ार पाँच सौ पचास। ये हो गया आपका बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। अब इसे अगले महीने के लिए आप लोग ट्रांसफ़र कर दीजिएगा। तो जून के साथ, मतलब जून के बाद क्या आता है, जुलाई आता है ना, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे स्टूडेंट्स एक जुलाई, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, to balance brought down. Amount कितना आएगा, seven thousand five hundred and fifty, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये कैश अकाउंट को क्लोज कर दिया। अब बारी है कमीशन अकाउंट की, तो चलिए इसका हम लोग टोटल कर देते हैं। तो इधर कितना है, टेन थाउजेंड, इधर कुछ भी नहीं है। तो जो ज़्यादा वाला अमाउंट रहता है उसे हम क्या करते हैं, दोनों साइड में लिखते हैं, यानी कि इधर आएगा टेन थाउजेंड और इधर भी कितना आएगा स्टूडेंट्स, तो इधर भी आ जाएगा आपका टेन थाउजेंड, ठीक है। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया टेन थाउजेंड। फिर क्या करना है कि इधर अमाउंट कम पड़ रहा है, इधर कम पड़ रहा है ना, तो इधर हमें क्या करना पड़ेगा, कैरी डाउन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे डालते हैं दो हज़ार उन्नीस और फिर कितना तारीख डालेंगे, तो यहाँ पर हम डालेंगे तीस जून, जून तीस, ठीक है। क्या लिखेंगे, टू बैलेंस कैरी डाउन। यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, तो दस हज़ार आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं टेन थाउजेंड, ये हो गया बैलेंसिंग फिगर, राइट। अब इसे अगले महीने के लिए ट्रांसफर कर दो, तो इसको इधर क्रॉस में लेकर के आइएगा। इधर हम क्या लिखेंगे, जुलाई एक, है ना, एक जुलाई लिखेंगे क्योंकि जून के बाद तो जुलाई ही आता है। फिर हम इधर क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, ठीक है। अमाउंट देख लीजिए कितना आएगा, तो दस हज़ार, यहाँ पर हम लिख देते हैं स्टूडेंट्स टेन थाउजेंड, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं, राकेश के अकाउंट में आ जाते हैं, इसका हमें टोटल करना होगा। तो चलो करते हैं और देखते हैं कि कितना आता है। यहाँ पे तो रुको, मैं एक काम करती हूँ, थोड़ा इसको और ऊपर लिखती हूँ। इधर आएगा सेवेंटी फाइव और इधर भी आ जाएगा सेवेंटी फाइव, ठीक है। और इसको भी थोड़ा ऊपर लेकर के जाऊँ क्या, to output C G S T, रुको मैं फिर से ना मिटा करके इसको लिखती हूँ, to output C G S T account, फिर यहाँ पे लिखेंगे to output S G S T account, ठीक है। अब इसका अगर मैं टोटल करूँ तो इधर कितना आएगा, तीन हज़ार एक सौ पचास, और इधर भी आ जाएगा तीन हज़ार एक सौ पचास, मतलब यहाँ पे कुछ भी कैरी डाउन नहीं होगा। तो पहले सही तो था, मैंने झूठ मूठ का मिटा दिया है ना, साफ साफ ही सुंदर सुंदर अच्छा था। रुको फिर से लिख देती हूँ, to output C G S T account, फिर क्या लिखेंगे, to output S G S T account, ठीक है, सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव लिख देते हैं। चलो अब इसका टोटल करो। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप इधर का टोटल करेंगे तो कितना आएगा तीन हज़ार एक सौ पचास, और इधर भी कितना है तीन हज़ार एक सौ पचास, मतलब यहाँ पे कुछ भी बैलेंस नहीं बचेगा, कुछ भी यहाँ पे कैरी डाउन नहीं होगा। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली टोटल अमाउंट लिख दो, कितना तीन हज़ार एक सौ पचास, और इधर भी लिख दीजिए टोटल अमाउंट कितना तीन हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी कैरी डाउन या फिर ब्रॉट डाउन नहीं होगा, राइट। चलो अब यहाँ पे आ जाते हैं, इसका टोटल करो कितना आएगा तीन हज़ार। चलो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टूडेंट्स तीन हज़ार, राइट। रुकिए, सेल्स अकाउंट है ना ये, तो तीन हज़ार को थोड़ा ऊपर लिखो यहाँ पर, ठीक। फिर इधर देखो कुछ भी अमाउंट नहीं है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बैलेंस कैरी डाउन करना ही पड़ेगा। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग तीन हज़ार, ठीक है, देखो तीन हज़ार, राइट। फिर इधर हम लोग कैरी डाउन करेंगे तो यहाँ पे डेट डालिएगा दो हज़ार उन्नीस और जून, कितना जून, तो तीस जून, राइट, यस तीस जून। क्या लिखेंगे हम, टू बैलेंस कैरी डाउन, यानी यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा तो तीन हज़ार आ जाएगा, ठीक। फिर हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो कैरी डाउन वाला बैलेंस है इसे हमें ब्रॉड डाउन भी करना पड़ेगा। तो क्रॉस कीजिएगा, यहाँ पर लिखिए जुलाई एक, है ना, क्या लिखेंगे by balance brought down. Amount कितना आ जाएगा, देखो तीन हज़ार है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा स्टूडेंट्स तीन हज़ार, ठीक है। तो ये भी हमने कर लिया। अब हमें क्या करना होगा, तो इसको क्लोज करना होगा। देखो एक एक करके लाइन से आप लोग क्लोज करते जाइएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इधर कितना है सेवेंटी फाइव, तो हम इधर अमाउंट लिख देंगे स्टूडेंट सेवेंटी फाइव, ठीक है। ये लीजिए मैंने इधर लिख दिया सेवेंटी फाइव, दिख रहा है ना आप लोगों को, काफ़ी छोटा छोटा मुझे लिखना पड़ रहा है, पर आप लोग समझ लो, बोल तो रही हूँ ना, सुनो, ठीक है, कानों से सुनो और हाथ से लिखते जाओ। ये सेवेंटी फाइव को हम लोग दोनों तरफ लिख देंगे, इधर भी लिख देंगे, राइट। यहाँ पर देखो बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा स्टूडेंट, सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पर डालिएगा दो हज़ार उन्नीस जून तीस, तीस जून, है ना। क्या लिखेंगे हम लोग, टू बैलेंस कैरी डाउन, यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा सेवेंटी फाइव, इधर क्या आया था देखो तीन हज़ार आया था, ठीक है। अब इसे अगले महीने के लिए ट्रांसफर कर दो, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे जुलाई एक, क्या लिखेंगे बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, कितना आएगा सेवेंटी फाइव। तो ये लीजिए मैंने इधर लिख दिया स्टूडेंट सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो जैसे हमने इसको क्लोज किया सेम तरीके से ये भी क्लोज होगा, कौन सा, output S G S T वाला अकाउंट, ठीक है।
चलो अब करते हैं। इसका टोटल कितना आ जाएगा? 75। तो हम लोग इधर लिख देते हैं 75। ये लीजिए मैंने लिख दिया इधर 75, ठीक है। यहाँ पे देखो बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा 75, राइट। इधर देखो मैंने 75 लिख दिया। यहाँ पे डालते हैं 2019, कितना तारीख आएगा? जून 30, है ना। क्या लिखेंगे? टू बैलेंस कैरी डाउन, कितना? 75। इसके सामने लिख देते हैं 75 और यहाँ पर टोटल में कितना लिखेंगे? 75 लिख देंगे। फिर इसी को ट्रांसफ़र कर दो नेक्स्ट मंथ के लिए, तो इधर हम लिखेंगे जुलाई 1, क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितना? 75 रुपीज़, ठीक, समझ गए ना? यस, तो ये भी हमने कर लिया। फिर आपको आ जाना है परचेज अकाउंट में। अब इसका टोटल करो, कितना आएगा? 2000, है ना। देखो यहाँ पे 2000, इसे हम इधर लिख देंगे। फिर इस साइड तो कोई भी अमाउंट नहीं है, यानी यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आपका 2000 आ जाएगा। तो यहाँ पे डालिएगा 2019 जून 30, क्या लिखेंगे हम? बाय बैलेंस कैरी डाउन, कितना? 2000। ये जो कैरी डाउन वाला अमाउंट है इसको इधर क्रॉस कर दो, ब्रॉड डाउन कर दो, तो क्या लिखेंगे हम? जुलाई 1, ठीक, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, कितना आएगा? 2000। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया 2000, ठीक है, समझे ना। चलो अब आगे बढ़ चलते हैं, ये मंगेश का कर लेते हैं। तो देखिएगा इसका टोटल कितना आएगा, तो यहाँ पर अगर मैं इसको जोड़ूं तो 2000 और ये 50 50 यानी कि 2100, और इधर भी कितना है 2100 ही है, मतलब यहाँ पे कुछ भी कैरी डाउन नहीं आने वाला, बस यहीं पे ये टोटल हो गया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, ये कैश अकाउंट में, रेंट अकाउंट में हम लोग आ जाते हैं। तो अगर मैं इसका टोटल करूँ तो कितना आएगा? 2500, है ना। इसे ही हमें दोनों साइड में लिखना पड़ेगा। यहाँ पे देखिएगा बैलेंसिंग फिगर आपका कितना आएगा? 2500 आएगा, राइट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स? 2019 जून 30, क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस कैरी डाउन। बोलिए अमाउंट कितना आएगा? 2500। ये लीजिए मैंने इधर लिख दिया। अब इसे क्रॉस में ट्रांसफ़र कर दो अगले महीने के लिए, यहाँ पे लिखेंगे जुलाई 1, क्या लिखेंगे? टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, बोलो कितना आएगा? 2500। ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है, समझे ना। चलो अब ये मोबाइल बिल का कर लेते हैं। तो अगर मैं इसका टोटल करूँ तो कितना आएगा? 700 आ जाएगा। यहाँ पे लिख देंगे 700, राइट। इस साइड भी हम लिखेंगे 700, ठीक। फिर यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा? यहाँ पे डालेंगे 2019, फिर इधर डालेंगे जून 30, 30 जून, ठीक है। क्या लिखेंगे? By balance carried down. Amount इधर कितना आ जाएगा स्टूडेंट? 700। अब इसको अगले महीने के लिए ट्रांसफर कर दो। यहाँ पे लिखेंगे जुलाई 1, और क्या लिखेंगे? To balance brought down. Amount कितना आएगा? 700, ठीक है। तो ये अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया। अब बारी है ड्राइंग्स अकाउंट की। तो चलिए इसका भी टोटल कर दीजिए, कितना आएगा? 300। दोनों साइड में लिख देंगे हम लोग 300, इधर भी और इधर भी, ठीक है। बैलेंसिंग फिगर यहाँ पे कितना आएगा? 300 ही आएगा। तो यहाँ पे डालिएगा 2019 जून, कितना जून? तो 30 जून, है ना। क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस कैरी डाउन। बोलिए कितना आएगा? 300। अब इसी को ब्रॉड डाउन कर दो। चलो यहाँ पे हम लोग ब्रॉड डाउन कर देते हैं। क्या लिखेंगे? कितना तारीख? जुलाई 1, ठीक। टू बैलेंस ब्रॉड डाउन कितना आएगा? 300। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया स्टूडेंट्स 300, ठीक है। चलो आगे बढ़ चलते हैं। अगला यहाँ पे देख लीजिए, इसे भी वैसे ही तो करना है जैसे हमने अभी तक किया। यहाँ पे ये पचास रुपये को दोनों साइड में लिख दो। देखो अकाउंट क्लोज करना कितना सिंपल है ना। फिर क्या करना है, यहाँ पे 2019 हम डालेंगे, फिर जून 30, क्या लिखेंगे? By balance carry down. Amount कितना आएगा इधर? पचास रुपये आ जाएगा। यहाँ पे लिख देते हैं पचास, फिर इसी को ट्रांसफर कर दो। यहाँ पे लिखेंगे जुलाई एक, क्या लिखेंगे? To balance brought down. Amount कितना आएगा स्टूडेंट्स? पचास रुपये। तो ये लीजिए मैंने इधर पचास लिख दिया। फिर क्या करना है? फिर से वही काम करना है। चलो और टोटल करो, बताओ इधर कितना आएगा? पचास आ जाएगा। तो पचास को हम लोग दोनों साइड में लिख देंगे, फिर इधर भी पचास लिख देंगे, फिर यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर पचास आ जाएगा। क्या लिखोगे? 2019 जून 30, बाय बैलेंस कैरिड डाउन पचास। फिर इसी को ट्रांसफ़र कर दो अगले महीने के लिए।
क्या लिखेंगे? जुलाई एक, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, कितना आएगा? पचास। तो यहाँ पर लिख दीजिएगा पचास, ठीक है। यस, तो आप लोग देख सकते हो हमने सारे ही अकाउंट्स को क्लोज कर लिए हैं, है ना, कुछ भी यहाँ पे बाकी नहीं है, देख लो अच्छे से। तो फाइनली आपका ये जो प्रॉब्लम था, मतलब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर एट जो था, ये होता है कंप्लीट। इसमें हमको जर्नल भी करना था और लेजर भी करना था, दोनों ही हमने कर दिया, आप लोग देख सकते हो, है ना। तो अगर आपको एक बार में नहीं समझता है फिर से इस वीडियो को देखिएगा, आपको पक्का समझ में आएगा, बहुत ही सिंपल है। बस आपको जर्नल एंट्री देख करके लेजर में पोस्टिंग करते जाना है, वेरी सिंपल, ठीक है ना। तो चलिए बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे हमारा अगला क्वेश्चन, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye everyone.